Hello dear students, welcome back to my study Medal channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम लोग बात करने वाले हैं कार्यपत्रक सत्तावन यानी वर्कशीट नंबर 57 की, जो class9 के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत भूगोल से रिलेटेड है और जिसे दिनांक 3 जनवरी 2022 के लिए शेड्यूल किया गया। तो बच्चों, वीडियो शुरू करने पहले आपको बता दें, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आज का जो टॉपिक है वो है जलवायु। तो आज हम लोग जलवायु के विषय में जानेंगे और ये भी देखेंगे कि मौसम और जलवायु में क्या अंतर है, ठीक है, और जलवायु शब्द की उत्पत्ति कहाँ से होती है। तो इन सब विषय में आज हम लोग अच्छे से जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास, मौसम और जलवायु। देखिए, हम अक्सर मौसम और जलवायु शब्द का प्रयोग एक दूसरे के स्थान पर करते हैं, क्योंकि इन दोनों को परिभाषित करने के तत्व एक ही हैं, यानी तापमान, वायुमंडलीय दबाव, पवन, आर्द्रता और वर्षण। लेकिन वास्तव में इन दोनों शब्दों के अलग-अलग मायने हैं। अगर हम रियलिटी में देखें तो मौसम और जलवायु दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम देखते हैं व्यवहारिक जीवन में तो लोग मौसम और जलवायु दोनों को एक ही शब्द से नापते हैं, तोलते हैं। तो आज हम लोग देखेंगे कि ये इसमें जो अलग-अलग हैं, ये कैसे अंतर हैं। तो आइए इनको अलग-अलग हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले देखिए जलवायु की बात करें तो देखिए, यह किसी विशाल क्षेत्र में लंबी अवधि 30 वर्ष से अधिक, मतलब जब विशाल क्षेत्र की बात हो और जो उसकी समय सीमा हो कम से कम 30 साल से अधिक हो, में मौसम की अवस्थाओं का कुल औसत होता है। जो जलवायु है वो किसी बड़े क्षेत्र का जो 30 वर्ष से अधिक का मौसम होता है उसी को हम जलवायु के रूप में समझते हैं। जैसे मान लीजिए कोई विशाल क्षेत्र है और वहाँ की करीब 30 वर्ष से अधिक समय का जो मौसम है उसका औसत जो है क्या कहलाएगा, जलवायु कहलाएगा। लेकिन अगर हम मौसम की बात करें तो देखिए, यह किसी एक समय विशेष में एक क्षेत्र की वायुमंडल की स्थिति है। मौसम <clears throat> जो है किसी एक समय का, किसी विशेष क्षेत्र का, ठीक है, थोड़े से समय का ही किसी विशेष क्षेत्र का जो है समय होता है और उसी को वायुमंडलीय स्थिति को जो है मौसम के नाम से जानते हैं। जलवायु यह लंबे समय तक समान ही रहता है, लेकिन मौसम में क्या होता है, इसमें एक दिन के भीतर भी अक्सर उतार चढ़ाव हो सकता है। जैसे कि मान लीजिए अभी ठंड का मौसम है, ठीक है, सुबह ज़्यादा ठंड है, दोपहर में आप देखोगे धूप हो जाएगी, ठंड कम हो जाएगी और शाम के टाइम फिर ठंड बढ़ जाएगी। तो ये जो चेंजिंग है इसे आप मौसम बोलेंगे। लेकिन जो जलवायु है ये कई वर्षों के बाद जब मौसम ऐसे ही बने रहते हैं, इसमें दे रहा है ना लगभग तीस साल से एवं, मतलब तीस साल से अधिक के जब अवधि की अगर हम बात करते हैं और जिस समय जो मौसम है वो बिल्कुल ऐसे ही बना है, ठीक है, तो उसको हम जो है जलवायु के अंतर्गत रखेंगे। अब जलवायु में देखें, इसे तुलनात्मक रूप से बड़े क्षेत्र, एक देश या कई देशों के लिए संदर्भित किया जाता है। जो जलवायु होता है वो अगर मौसम से अगर हम तुलना करें तो वो एक बड़े क्षेत्र के रूप में दर्शाते हैं। आप उसमें पूरे एक देश को ले सकते हैं या कई देशों के समूह को एक ही जलवायु में शामिल कर सकते हैं। लेकिन अगर मौसम की बात करें तो यह छोटे क्षेत्र, एक शहर या गांव या एक स्थान के लिए संदर्भित किया जाता है। अगर हम किसी छोटे से क्षेत्र को हमें समझना हो तो उसको हम मौसम के अंतर्गत रखें तो ज़्यादा बेटर तरीके से समझ सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर किसी बड़े क्षेत्र को हमें समझना है तो वहाँ पे हमें जलवायु के आधार पर ही हम उसको अच्छे से समझ पाते हैं। अब जलवायु में उदाहरण स्वरूप देखिए, जैसे एशिया में Bharat, Pakistan, Vietnam, Thailand monsoon प्रकार की जलवायु का अनुभव करते हैं। जो पूरे अब देख पा रहे हैं भारत, पाकिस्तान, वियतनाम, थाईलैंड, जो ये चार देश आपको दिखाए जा रहे हैं, भारत, पाकिस्तान, वियतनाम और थाईलैंड, इन सभी देशों में एक ही प्रकार की जलवायु है और वो जलवायु है मानसूनी जलवायु। तो ये पूरे क्षेत्र में मानसूनी जलवायु का प्रभाव है, ठीक है। तो ये आज से ही नहीं, ये कई सालों से ऐसे ही मानसूनी जलवायु यहाँ पे बनी हुई है, ठीक है। और अगर मौसम की बात करें तो देखिए उदाहरण के रूप में एक दिन में हम किसी विशेष क्षेत्र में जैसे धूप, तूफान या बरसात की स्थिति का अनुभव कर सकते हैं।
जो मौसम है, जैसे आप इसमें क्या दे रहा है, धूप का अनुभव करेंगे, ठीक है, एक ही दिन में तूफान आ जाएगा, उसी दिन बरसात हो जाएगी, तो ये सब जो है मौसम के अंतर्गत आएंगे। लेकिन जब ये लंबे समय तक जब कोई चीज़ अस्थाई बन जाती है, तीस साल या उससे ज़्यादा समय की अवधि के लिए, तो वो फिर जलवायु के अंतर्गत आ जाता है। जो मौसम होता है वो किसी एक विशेष क्षेत्र, छोटे से गांव या शहर के लिए आप उसको देखेंगे, लेकिन जो जलवायु होता है उसका जो क्षेत्र है काफ़ी विस्तृत होता है। कई देशों को मिलाकर भी एक क्षेत्र के रूप में या जलवायु के रूप में हम उसको परिभाषित करते हैं, ठीक है। और <clears throat> इसमें देखिए मानसून शब्द की जो उत्पत्ति है वो अरबी शब्द मौसम से हुआ है और जिसका अर्थ होता है मौसम। तो मानसून शब्द की उत्पत्ति मौसम शब्द से हुआ है जो कि अरबी शब्द है और जिसका शाब्दिक अर्थ होता है मौसम। हालांकि भारत में सामान्य रूप से मानसून प्रकार की जलवायु है, लेकिन तब भी तापमान और वर्षण, वर्षण यानी कि बारिश, बर्फबारी और ओलावृष्टि के मामले में भारत के विभिन्न भागों में भिन्नताएं हैं। आप भारत को आप जानते हैं कि भारत को जो है विविधताओं का देश कहा जाता है, तो यहाँ पे जलवायु के मामले में भी यहाँ पे तमाम प्रकार की विविधताएं हैं। आप पूर्व साइड में देखेंगे तो उधर बरसात ज़्यादा होती है, फिर दक्षिण में भी देखेंगे जैसे कि केरल हो गया तो वहाँ आसपास में बरसात ज़्यादा होती है। लेकिन जैसे जैसे हम उत्तर की तरफ बढ़ते हैं और उत्तर पश्चिम की तरफ जैसे जैसे जाते हैं वहाँ पे बरसात की मात्रा कम होती जाती है, ठीक है। तो वहाँ पे भी हमें अंतर दिखाई देता है। आइए आगे देखते हैं। देखिए तटीय क्षेत्रों में तापमान में अंतर कम होता है। जो समुद्र के तटीय क्षेत्र हैं, ठीक है, गुजरात, महाराष्ट्र, केरल, गोवा, ठीक है, तमिलनाडु और इधर जैसे आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, तो ये सब जो एरिया है जो समुद्र के किनारे स्थित है, वहाँ पर जो टेम्परेचर में जो अंतर होता है, जो डिफरेंसेज होते हैं वो बहुत कम होते हैं। देश के आंतरिक भाग में मौसमी अंतर अधिक होता है। अगर देश के आंतरिक भाग में अगर हम देखेंगे तो वहाँ पे मौसमी अंतर बहुत ज़्यादा होता है। जैसे कि मान लीजिए कि आप वहाँ देखेंगे कि जैसे जब गर्मी आएगी, ठीक है, अगर आंतरिक भाग की बात, जैसे मान लीजिए दिल्ली है, तो वहाँ पे आप गर्मी में देखो देखोगे जो टेम्परेचर है वो 40 डिग्री से एबव चला जाता है। ठंड के मौसम आप देखोगे तो वहाँ का टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस या और माइनस में भी चले जाते हैं। तो वहाँ का जो डिफरेंट है वो लगभग 40-40 डिग्री का डिफरेंट आ जाता है। लेकिन जो समुद्र तटीय क्षेत्र हैं, जैसे कि मान लीजिए तमिलनाडु हो गया, ठीक है, जो समुद्र के तट पर स्थित है, तो वहाँ आप हर मौसम में जाएंगे, ठीक है, आप इस ठंडी के मौसम में भी जाए जाएंगे वहाँ पे, तो वहाँ का जो टेम्परेचर आपको मिलेगा वो लगभग 18 डिग्री के आसपास मिलेगा मध्य ठंड में भी। और गर्मी के मौसम में जाएंगे तो वहाँ का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, तो 22-23 डिग्री, तो मुश्किल से वहाँ का जो डिफरेंट है 6 से 7 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। तो इसलिए क्या होता है कि जो समुद्र तटीय क्षेत्र है वहाँ का टेम्परेचर में जो अंतर है वो काफ़ी कम होता है, और जो आंतरिक जो भाग है, जो स्थलीय भाग है, वहाँ का टेम्परेचर में ज़्यादा अंतर हमें देखने को मिलता है। आगे देखिए, उत्तरी मैदानी इलाकों में आमतौर पर पूरब से पश्चिम की ओर वर्षा घटती जाती है। समझने के लिए समझ लीजिए कि यह आपका जैसे भारत का मैप रहा, ठीक है, इस तरीके से क्लियर है। अब देखो इसमें दे रहा है उत्तरी मैदानी इलाकों में आमतौर पर पूरब से पश्चिम की ओर वर्षा घटती जाती है। आपको दिशाएं बताई गई हैं, ठीक है। देखिए ये आपका नॉर्थ है, इधर साउथ है, इधर ईस्ट है और इधर वेस्ट है। यहाँ कह रहा है कि पूरब से पश्चिम, मतलब जब इधर से हम इधर जाते हैं तो वर्षा की मात्रा घटती जाती है, ठीक है। आपको देखिए जो मानसून चलती है, दक्षिण पश्चिम मानसून ऐसे चलती है और ऐसे जो है ऐसे आती है, तो ये जिधर चलती उधर से ज़्यादा रहता है, इधर आते आते धीमी हो जाती है, ठीक है। तो इस वजह से जो जैसे आप केरल देखेंगे और फिर इधर पश्चिम बंगाल के आसपास उड़ीसा, फिर बिहार, उत्तर प्रदेश होते हुए जैसे जैसे आगे बढ़ती इधर राजस्थान में आते आते बहुत कम प्रभाव रह जाता है। इन विविधताओं ने लोगों के जीवन में भी काफ़ी, यानी भोजन, कपड़ों और जिस तरह के घरों में रहते हैं उन मामलों में भी विविधताओं को जन्म दिया है। देखिए जैसा वातावरण, जैसा क्लाइमेट मिलता है, लोगों का रहन सहन, ठीक है, खाने पीने, हर चीज़ में आपको डिफरेंसेज मिल जाते हैं, ठीक है बेटा। अब देखिए आज की वर्कशीट से रिलेटेड आपसे कुल चार प्रश्न पूछे गए हैं, तो आइए इन प्रश्नों को एक एक करके हल करते हैं। पहला प्रश्न है, जलवायु का अर्थ क्या है, इसके तत्व क्या हैं। तो इसमें हम लिखेंगे, लंबे समय लगभग तीस वर्षों में मौसम के औसत को जलवायु कहते हैं।
और इसके तत्व क्या क्या हैं, तो उसमें देखिए तापमान है, वर्षा है, आर्द्रता है, पवनें हैं, वायु दाब है। तो इन सबसे मिलकर कहीं ना कहीं हम कहें तो जलवायु का निर्माण होता है। और ये जो है लगभग 300 वर्ष या उसके ज़्यादा समय का जो औसत निकलता है उसी को जो है हम जलवायु कहेंगे। कम से कम इसके लिए 30 वर्ष से अधिक का समय होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या दो, भारत के पूर्वी क्षेत्र में पश्चिमी क्षेत्र की अपेक्षा अधिक चावल क्यों उगाया जाता है? तो इसमें लिखेंगे पूर्वी क्षेत्र में पश्चिमी भागों की अपेक्षा वार्षिक वर्षा अधिक होती है। जो पूर्वी भारत है, जैसे कि पूर्वी भारत में आप देखेंगे असम, पश्चिम बंगाल, जो ये एरियाज हैं वहाँ पे पश्चिमी भागों की अपेक्षा अधिक वर्षा होती है, इसलिए पूर्वी भागों में चावल उगाया जाता है, मतलब ज़्यादा चावल इसीलिए वहाँ पे उगाया जाता है, क्योंकि चावल के लिए वर्षा का होना बहुत आवश्यक है, ज़्यादा पानी चाहिए वहाँ पे। और देखिए राजस्थान के घरों में मोटी दीवारें और सपाट छतें क्यों होती हैं, तो आइए जानते हैं। चूँकि राजस्थान में मौसम गर्म होता है और बहुत कम बरसात होती है, घरों में मोटी दीवारें और सपाट छत होती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये मोटी दीवारें गर्मी को घरों में प्रवेश करने से रोकती है, जबकि सपाट छतें बारिश के दौरान एकत्र किए गए थोड़े से पानी की नमी को बनाए रखने में मदद करती है। आप समझ गए होंगे कि राजस्थान के घरों में जो मोटी दीवारें रखी जाती हैं और सपाट छतें रखी जाती हैं, वो क्यों रखी जाती हैं, क्योंकि जो वहाँ का टेम्परेचर है वो काफ़ी हाई होता है, काफ़ी गर्म होता है और बरसात भी कम होती है। तो इस वजह से वहाँ के टेम्परेचर ज़्यादा जो गर्मी है उससे बचने के लिए और बरसात की जो कम ही बार बरसात होती है उसकी पानी को सही से यूज करने के उद्देश्य से क्या किया जाता है कि घरों में जो दीवारें हैं उसको मोटी बनाई जाती है और जो छत है उसको सपाट बनाया जाता है, क्योंकि ये मोटी दीवारें गर्मी को घरों में प्रवेश करने से रोक लेती हैं और जो सपाट छतें हैं वो बारिश के दौरान एकत्र किए गए जो थोड़ा सा पानी होता है उसकी नमी को भी बनाए रखने में मदद करती हैं। जो लास्ट प्रश्न है वो है नवंबर दिसंबर महीने के दिल्ली के तापमान और बरसात के अधिकतम, न्यूनतम और औसत की गणना एक चार्ट बनाकर कीजिए। देखिए इसमें एक चार्ट के माध्यम से आपको दिखाना है नवंबर दिसंबर महीने के टेम्परेचर और रेनफॉल यानी कि बरसात का अधिकतम और न्यूनतम और उसका औसत। ठीक है, तो आप ऐसे दर्शा सकते हैं।
देखिए ये एक चार्ट है। चार्ट में एक तरफ आपको इधर पे देखिए टेम्परेचर को दिखाया गया है डिग्री सेल्सियस में, और यहाँ पर रेनफॉल यानी कि बरसात को आपको मिलीमीटर में दिखाया गया है। क्लियर है? तो आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग नवंबर और दिसंबर महीने का आपको यहाँ पे दिखाना है। तो आप देख पा रहे होंगे कि जो <clears throat> बात करें अगर बरसात की, तो आप देखिए यहाँ आप नवंबर में बरसात काफ़ी कम दिखाई दे रहा है, लगभग यहाँ देखिए जो बरसात है वो ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार एम एम हम समझ सकते हैं, ठीक है, काफ़ी कम है। और अगर इसकी बात कर लें टेम्परेचर की, तो आप नवंबर महीने में टेम्परेचर देख पा रहे होंगे कितनी है नवंबर माह में। ये रहा टेम्परेचर, तो टेम्परेचर आप देख पा रहे हैं दिल्ली का, ये जो है लगभग नवंबर माह का टेम्परेचर आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, ये लगभग है आपका अट्ठाईस के आसपास होगा, अट्ठाईस उनतीस डिग्री सेल्सियस के आसपास। और दिसंबर माह में ये जो बरसात है ये कुछ ज़्यादा है, तो बरसात को आप देख पा रहे होंगे, बरसात इधर से इंडिकेट हो रहा है। तो ये जो वर्षा है ये लगभग आपका 10 से 12 मिलीमीटर करीब है। और टेम्परेचर जो दिसंबर का है ये घट गया है दिसंबर महीने में, और ये घट के करीब 22-23 डिग्री सेल्सियस के करीब आ जा रहा है। तो आप केवल इतने को भी दिखा सकते हैं, और अगर चाहें तो पूरे डायग्राम को भी आप बना सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों इसी के साथ आज की ये वर्कशीट आपकी कंप्लीट होती है। I hope video आपको अच्छा लगा हो, तो आप इसे लाइक करें, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। इसी के साथ एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.